नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं शनिदेव के नक्षत्र चरण परिवर्तन प्रभाव से संबंधित जानकारी लेकर। प्रिय दर्शकों, ये कार्यक्रम बीते दिनों की व्यस्तता में छूट सा गया था, मैं आपको आगाह नहीं कर पा रहा था। ये YouTube है और यहां हर दिन नए दर्शक जुड़ते रहते हैं, जिन्हें सावधान करना अत्यंत आवश्यक है। प्रिय दर्शकों, शनिदेव वर्तमान समय में कुंभ राशि में वक्र अवस्था में गोचर कर रहे हैं और वक्र अवस्था में संचरण करते हुए शतभिखा नक्षत्र से धनिष्ठा नक्षत्र की ओर बढ़ रहे हैं। मैं आपको बता दूं कि वर्तमान समय में शनिदेव कुंभ राशि में वक्र वक्र अवस्था में है और वक्र अवस्था में शतभिखा के प्रथम चरण में उनका गोचर हो रहा है। 15 अक्टूबर 2023 को शनिदेव शतभिखा से धनिष्ठा के में प्रवेश करेंगे। यहां पर यह बात आपको भलीभांति समझ लेनी है। प्रिय दर्शकों, अगर आप नए दर्शक हैं और इस विषय को आपने पूर्व में नहीं सुना हुआ है, अवश्य सुन लीजिए, जान लीजिए। साढ़े साती, ये साढ़े साती कैसे काम करती है आपको पता है? ढाई साल, ढाई साल, ढाई साल। जब आपकी राशि से शनिदेव बारहवें में होते हैं आपकी राशि से, तो ये ढाई साल। आपकी जब राशि पर आते हैं तब ढाई साल, और आपकी राशि से एक राशि आगे जाते हैं तब ढाई साल। ये टोटल साढ़े सात साल का समय। अब विचारणीय है कि यदि ये साढ़े सात साल अनवरत कष्ट देने लगे, हालांकि ऐसा नहीं है, साढ़े साती के साढ़े सात साल में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ परेशानी रहती है। प्रिय दर्शकों, अगर आप मेरे पूरा पुराने दर्शक हैं तो आपके मन में ये बात ही नहीं उत्पन्न होनी चाहिए कि मैं कोई डराने वाली बात कह रहा हूं, क्योंकि मैं हमेशा कहा करता हूं कि साढ़े साती केवल बर्बाद नहीं करती। बहुत से ऐसे लोग हैं, खुद मैं उसका उदाहरण हूं कि साढ़े साती आबाद भी करती है, जबरदस्त आबाद करती है, और जिनको आबाद करती है कुछ ज्यादा ही दे जाती है, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं। परंतु ये प्रतिशत जितना है उससे कहीं अधिक प्रतिशत उन लोगों का है जिन्हें साढ़े साती ने मानसिक रूप से बेहद परेशान कर रखा है, जो साढ़े साती में कहीं ना कहीं कष्ट देख रहे हैं। जब शनिदेव की साढ़े साती प्रारंभ होती है, जो कि आपकी राशि से बारहवें भाव में जब आते हैं तब शुरू होती है, यहां पर शनिदेव धनहानि की स्थिति उत्पन्न कराते हैं। व्यर्थ का व्यय होने लगता है, मानसिक अशांति और परेशानी बढ़ जाती है, कोर्ट कचहरी, रोग इत्यादि से संबंधित परेशानी, दुर्घटना, चोट चपेट लगना, कार्यक्षेत्र में व्यर्थ के परिवर्तन होने लगते हैं। ये शुरुआत है। इसके बाद बारी आती है शनिदेव जब आपकी राशि पर आते हैं, ये ढाई साल, ये वो ढाई साल होता है जहां पर शनिदेव नाना प्रकार की परेशानियां, या यूं समझ लीजिए कि जीवन के हर क्षेत्र से संबंधित परेशानियां। आमतौर पर जब भी मैं किसी को कहता हूं कि आपके जीवन काल में यह समय गुजर रहा है, आप परेशान होंगे। प्रिय दर्शकों, एक आम व्यक्ति सबसे पहले बड़े ही भोलेपन के साथ पूछता है, वो किस दिशा से परेशानी आएगी। प्रिय दर्शकों, वैसे तो ज्योतिष शास्त्र के हमारे जो मनीषी मर्मज्ञ हैं उन्होंने दिशा का विभाजन कर रखा है, लेकिन अगर आप ज्योतिष को, इस सृष्टि को थोड़ी गहराई से समझने का प्रयत्न करें तो एक चीज आपको समझ में आ जाएगी। उस लीलाधारी की लीला के आगे हम बेहद बौने हैं, वो हमारी सोच से बहुत आगे है। मैं हमेशा एक बात कहा करता हूं कि आप ही सोच लीजिए कि कौन-कौन सा वो फील्ड है जहां से आप परेशान हो सकते हैं, और विश्वास मानिए कि उन क्षेत्रों को छोड़कर बाकी कहीं और से परेशानी आ जाएगी। इसलिए यह विषय नहीं है कि किधर से परेशानी आएगी, विषय यह है कि परेशानी तो चाहे कहीं से भी आए, सुरक्षा का मार्ग क्या है, वो मार्ग आप अपनाइए, उस मार्ग पर चलिए। शनिदेव अगर ये कहते हैं कि आपको सन्मार्ग पर चल-, पर चलना होगा, सबकी आपको मदद करनी होगी, गलत आचरण से आपको बचना होगा, तो बस आप उसे अपनाइए, बाकी परेशानियां तो जहां से आएंगी वो कट जाएंगी, उसकी चिंता मत करिए। और ऐसा ही देखने में आता है, अगर आप पहले से तय भी कर लें कुछ नहीं होगा, आप कुछ नहीं कर पाएंगे। वक्त के आगे किसी का नहीं चलता। प्रिय दर्शकों, तो जब आपकी राशि पर शनिदेव आते हैं तो वो ढाई साल चहुओर से, हर तरफ से, यहां तक कि आपके व्यक्तित्व से जुड़ा एक ऐसा समय होता है जहां मन काम में न लगे, आलस्य की स्थिति उत्पन्न हो जाती है, कार्यक्षेत्र में असफलता, बेहतर करने के बावजूद न सफलता मिले, हर कार्य में देरी हो, मन एकदम से उदासीन हो जाता है, नैराश्य की भावना जागृत हो जाती है। यह होता है ढैया का, यानी साढ़े साती की दूसरी ढैया का प्रभाव। तीसरी ढैया का प्रभाव, शनिदेव अब उतर रहे होते हैं फिर भी धन हानि की यहां संभावना बनती है। वाणी पर आपको बहुत ज्यादा नियंत्रण रखना होता है। गृह कलह की स्थिति बनने लगती है और ये बहुत आसान है समझना। जरा सोच के देखिए कि जो पांच साल से व्यक्ति कहीं ना कहीं परेशान रहा हो, उसकी वाणी में कड़वाहट क्यों ना आ जाए, घर के मध्य उसके कलह क्यों ना हो रहा हो। तो ये सब कुछ चलता है। कई मामलों में लोग अस्वस्थ हो जाते हैं। कई बार लोग एक अच्छी बात कहा करते हैं कि जाती हुई साढ़े साती दे जाती है। मैं इसको ऐसे तो नहीं कहूंगा कि ये कोई शास्त्रीय प्रमाण है, लेकिन ये मैं जरूर कहूंगा कि अगर पांच साल आपने सीख लिया, शनिदेव ने जो आपको सिखाना चाहा वो आपने सीख लिया। एक बड़ा सरल सा उदाहरण मैं बीते दिनों अपने कार्यक्रम, कार्यक्रमों में दिया करता था कि जो आपके सामने कभी खड़े होने की हिम्मत न करते हों, जो आपके बगल में बैठने की हिम्मत न करते हों, उनसे भी यदि आपको अपने कार्य को लेकर के राय मशवरा करना पड़ जाए, परामर्श उनसे लेना पड़ जाए, तो समझ लीजिए शनिदेव ने डंडा घुमा दिया है और वो चाहते हैं जमीन पर आ जाइए, और आप आ जाइए, नहीं आएंगे तब तो फिर बहुत मुश्किल में आप पड़ेंगे। ये प्रभाव होता है साढ़े साती का। आप इसी से समझ लीजिए कि जो कभी आपके सामने खड़ा होने की हिम्मत न करता हो वो अब आपको परामर्श देगा। ये है साढ़े साती। तो ये जो दूसरी ढैया, तीसरी ढैया होती है, यहां पर स्थिति सामान्य हो जाती है। अगर आपने बहुत कुछ सीख लिया है तो निसंदेह जाते जाते आपको दे जाएंगे। परंतु प्रिय दर्शकों, इसमें भी मैंने आपको अपने गुरुजनों से जो सीखा उस ज्ञान को आपके सम्मुख रखा और बताया कि शनि की साढ़े साती की जो का ये जो काल होता है, इसमें भी एक नब्बे दिन का विशेष काल होता है जो सबसे ज्यादा सावधानी बरतने के लिए आवश्यक होता है। अगर आपने वहां सावधानी नहीं बरती तो मुसीबत में पड़ेंगे। और वो काल वो होता है जिस नक्षत्र में आपने जन्म लिया है, उस नक्षत्र के भी जिस चरण में आपने जन्म लिया है, वहीं उसी नक्षत्र चरण से जब शनिदेव गुजरते हैं तो आपको सावधान हो जाना होता है नब्बे दिनों के लिए, तीस दिन, तीस दिन, तीस दिन। प्रिय दर्शकों, बीते दिनों में मैं लगातार बताता रहा था, लेकिन इधर की व्यस्तता, कोई ना कोई और कार्यक्रम करते रह जाने के चलते यह विषय छूट सा गया था। इस समय अगर देखा जाए तो शतभिषा नक्षत्र में जो लोग जन्मे हैं उनकी एक तरह से परीक्षा चल रही है। हां, ये परीक्षा का ही काल है, क्योंकि शनिदेव के वक्र हो जाने के कारण वो शतभिषा में आगे जाकर के पुनः पीछे लौट आए हैं और फिर अब यहां से आगे जाएंगे। ये एक तरह से देखा जाए तो विशेष सावधानी बरतने का समय होता है। ये कहीं ना कहीं आपके लिए एक परीक्षा की घड़ी है। अब देखा जाए तो शतभिषा से शनिदेव धनिष्ठा में जा रहे हैं, तो ये कार्यक्रम आज करने का जो मूल उद्देश्य है वो है धनिष्ठा नक्षत्र। यदि आपका जन्म धनिष्ठा के तृतीय और चतुर्थ चरण में हुआ है तो बहुत सावधान हो जाइए। देखिए, ये बहुत लंबा समय नहीं है। शनिदेव ऐसा नहीं है कि बहुत लंबे समय के लिए धनिष्ठा में आ रहे हैं, इनको पुनः लौट जाना है। चार नवंबर को शनिदेव वक्री से मार्गी हो जाएंगे धनिष्ठा में रहते हुए ही, और चौबीस नवंबर को पुनः धनिष्ठा से शतभिषा में प्रवेश करेंगे। ध्यान से समझ लीजिएगा, ये बहुत थोड़ा सा समय है आपके लिए, लेकिन ये जो थोड़ा सा समय है, इसी थोड़े से समय में आपने कहीं जल्दबाजी की, कोई नया कार्य प्रारंभ कर दिया, बिना विचारे कोई काम कर दिया और आप फिर फंस जाएंगे। हमेशा याद रखिए, ये बहुत थोड़ा सा अल्पकाल है, काट लेना कोई बहुत कठिनाई की बात नहीं है। तो मैं धनिष्ठा नक्षत्र के तृतीय, धनिष्ठा नक्षत्र के चतुर्थ और जो शतभिखा नक्षत्र के जातक हैं प्रथम चतुर्थ चरण वाले, माफ करिएगा प्रथम चरण वाले, इन तीनों को सावधान करने के लिए यहां उपस्थित हुआ हूं। धनिष्ठा के तृतीय, धनिष्ठा के चतुर्थ और शतभिखा के प्रथम चरण के यदि आप हैं तो इधर कुछ दिनों तक जरा सचेत रहिए। अब बारी आती है कि धनिष्ठा तो 24 के बाद, चलिए मान लीजिए कि तृतीय जो 24 तारीख आएगा, 24 नवंबर, उसके बाद धनिष्ठा के जो तृतीय चरण वाले हैं उनको कोई ज्यादा दिक्कत नहीं। अब सावधानी के साथ आगे बढ़िए, साढ़े साती का अपना प्रभाव रहेगा पर आप सावधानी के साथ आगे बढ़िए। पर धनिष्ठा के जो चतुर्थ चरण वाले हैं उन्हें अभी सावधानी बरतनी होगी और शतभिखा के प्रथम और द्वितीय चरण वालों को 24 नवंबर के बाद विशेष रूप से सावधानी। शतभिखा के प्रथम चरण वालों को तो अभी भी सावधानी में रहना, क्योंकि शनिदेव आप ही के नक्षत्र पर, नक्षत्र चरण पर हैं। शतभिखा के प्रथम चरण वालों को भी आगे भी सावधानी बरतनी है। अभी आप उस टाइम पीरियड से गुजर रहे हैं जहां आपसे थोड़ी सी गलती चूक होगी और आप मुसीबत में पड़ जाएंगे। मैं डरा नहीं रहा हूं, याद रखिएगा, यह डराने का विषय नहीं है। डराने का विषय यह है कि मैं आपको आगाह कर रहा हूं, संभल जाएंगे, क्योंकि मैं ये तो कह नहीं रहा हूं कि कोई उपाय कर लीजिए तो ठीक होगा, ये मैं बता दूंगा, कुछ खरीद लीजिए तो ठीक होगा, नहीं, आगाह कर रहा हूं, सावधानी बरतेंगे, शांति से समय कट जाएगा। हां, उपाय तो है ही हनुमान जी की शरणागति, जो मैं हमेशा आपको कहा करता हूं, हनुमान जी की शरण में बने रहिए, हनुमान चालीसा का पाठ करिए, हनुमान जी के मंदिर में जाइए, उनका दर्शन करिए, पीपल वृक्ष की जड़ को सींचिए। और फिर वही बात कहना चाहता हूं, शनिदेव जो सीख देना चाहते हैं उस सीख को स्वीकार कर लीजिए। और वो सीख क्या है? झुक जाइए, झुक जाइए, ज्यादा अड़ने की आवश्यकता नहीं है, परिस्थितियों से लड़ने की आवश्यकता नहीं है। हाथ पांव मारना अभी बंद कर दीजिए, क्योंकि जितना हाथ पांव मारेंगे पानी उतना गहरे आपको खींच लेगी, मुसीबत में पड़ जाएंगे। बस सब कुछ त्याग के और शरणागति ग्रहण कर लीजिए हनुमान जी की, शनिदेव की शरणागति ग्रहण कर लीजिए। अगर आपके आसपास शनिदेव का मंदिर है तो वहां जाइए, उनका दर्शन करिए। मैं कहूंगा बस हनुमान जी की शरण में बने रहिए, कहीं कोई दिक्कत आएगी ही नहीं। तो मैं पुनः जाते जाते इस बात को दोहरा दूं, धनिष्ठा तृतीय, चतुर्थ, शतभिखा प्रथम, अभी आप सचेत रहिए, सावधान रहिए। आने वाले दिनों में जब धनिष्ठा को के चतुर्थ को भी राहत मिलने का समय आ जाएगा और आगे शतभिखा के प्रथम, द्वितीय, तृतीय को जब सावधान करना होगा, मैं अवश्य याद करके आपको आगाह करने के लिए उपस्थित होऊंगा। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।